नमस्कार, मैं प्रिया। आज है सोलह अप्रैल। चले जानते हैं Bihar की पच्चीस बड़ी खबरों को। bandh के दौरान नियमों का पालन नहीं करना हुआ महंगा। कोरोना के बढ़ते असर को देखते हुए केंद्र सरकार ने एक बार फिर से bandh की अवधि को आगे बढ़ाने का ऐलान जारी किया है। वहीं दूसरी तरफ Bihar में लॉकडाउन के नियमों का पालन नहीं करने वाले चार करोड़ से ज्यादा रुपए लिए गए हैं। वहीं बीते दिन मंगलवार तक की बात करें तो यहाँ तैंतालीस से ज्यादा लोगों पर सख्त से सख्त कदम उठाए गए हैं। साथ ही चौवालीस लोगों को पकड़कर बंद भी कर दिया गया है। वहीं बीस हजार वाहनों को भी पुलिस ने अपने अंडर में ले लिया है। वहीं कोरोना के बढ़ते असर के कारण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीन मई तक bandh का ऐलान जारी किया है। bandh के ऐलान के बाद ही Patna की सड़कों पर बढ़ी सख्ती। लॉकडाउन के दूसरे चरण की घोषणा होते ही Patna की सड़कों पर पुलिस अब और ज्यादा सख्ती से पेश आ रही है, जिसके तहत शहर के दो दर्जन सड़कों पर बैरिकेडिंग कर दी गई है। प्रमुख चौराहों पर पुलिस बढ़ा दी गई है। वाहनों की चेकिंग के साथ वाहन चालकों के पास की जांच भी की जा रही है। साथ ही बिना वजह सड़कों पर निकलने वालों के खिलाफ सख्त से सख्त कदम भी उठाए जा रहे हैं। बीते दिन की ही बात करें तो Patna में डेढ़ सौ से अधिक वाहनों को बेवजह सड़कों पर निकलने की वजह से बंद कर दिया गया। Bihar के कई जिलों में हुई बारिश से काफी फसलें हुई बर्बाद। Bihar के कुछ जिलों में बुधवार की सुबह तेज हवाओं के साथ बारिश हुई है। खबरों की माने तो Bihar के vaishali, पूर्णिया समेत कई जिलों में बारिश का असर देखने को मिला, जिसके तहत बारिश के साथ साथ कुछ जगहों पर बर्फबारी भी हुई, जिसकी वजह से काफी ज्यादा फसलें बर्बाद हो गई हैं, जिससे किसानों की परेशानी एक बार फिर से बढ़ गई है। हालांकि कई जिले ऐसे भी हैं जहां पर भारी गर्मी का असर भी देखने को मिला। वहीं कृषि विशेषज्ञों का मानना है कि बेमौसम बरसात से गेहूं के साथ साथ मक्का, आम और लीची की फसलें भी काफी ज्यादा प्रभावित हुई हैं। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने Bihar के आठ हज़ार गांव में हर घर में लोगों की जांच का दिया आदेश। Bihar में भले ही अभी कोरोना फैलने की दर को कम माना जा रहा हो, मगर Bihar सरकार अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही है कि कोरोना की जड़ को पूरी तरीके से खत्म कर दिया जाए, जिसके तहत मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने अहम फैसला सुनाते हुए Bihar के लगभग आठ हजार गाँव में हर घर में लोगों की जाँच और स्क्रीनिंग करने का आदेश जारी किया है, जिससे कि जल्द से जल्द कोरोना प्रभावित व्यक्तियों की पहचान की जा सके, साथ ही समूचे क्षेत्र को इससे बचाया जा सके। इतना ही नहीं, सरकार ने siwan, बेगूसराय, nalanda और नवादा जिले में भी घर घर जाकर स्वास्थ्य विभाग की टीम को स्क्रीनिंग करने का आदेश जारी किया है। गणित की पहेली को एक ही क्लिक में सुलझाएंगे super thirty के संस्थापक आनंद कुमार। कोचिंग super thirty के संस्थापक और गणितज्ञ आनंद कुमार ने देश विदेश के छात्रों के लॉकडाउन के समय में पढ़ाने के लिए एक नए तरीके को ढूंढ निकाला है, जिसके तहत आनंद कुमार अब ट्विटर और फेसबुक पर छात्रों से रूबरू होकर वेबसाइट के माध्यम से गणित के उलझे हुए सवालों को सुलझाएंगे, जिसकी शुरुआत अप्रैल के आखिरी सप्ताह में करने वाले हैं, जहां पर अपनी एक वेबसाइट को लॉन्च करने जा रहे हैं जो कि बिल्कुल मुफ्त होगी। लॉकडाउन के कारण मैट्रिक के रिजल्ट में होगी देरी। जहां एक तरफ Bihar सरकार के शिक्षा विभाग ने इस बार मार्च के अंत अंत तक मैट्रिक और इंटर दोनों के ही रिजल्ट जारी करने का ऐलान जारी किया था, वहीं दूसरी तरफ कोरोना के बढ़ते असर ने सारी तैयारियों पर पानी फेर दिया। इतना ही नहीं, अभी तक तो मैट्रिक की कॉपियों के मूल्यांकन की प्रक्रिया भी पूरी तरीके से खत्म नहीं हुई थी। ऐसे में bandh की अवधि को और आगे बढ़ाने, साथ ही कॉपियों के मूल्यांकन न होने के कारण रिजल्ट देरी से आएगी, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा तीन मई तक लॉकडाउन के आदेशों के बाद कॉपी के मूल्यांकन की प्रक्रिया तीन मई के बाद ही शुरू होने की संभावनाएं हैं।
Munger में मिला एक नया कोरोना पॉजिटिव। Munger में बीते दिन एक नया कोरोना पॉजिटिव मिला है, जिसके बाद इलाके में अफरा तफरी का माहौल बन गया है। खबरों की माने तो इस व्यक्ति की उम्र साठ साल है। हालांकि अभी इस व्यक्ति की ट्रैवल हिस्ट्री निकाली जा रही है, वहीं कॉन्टैक्ट डिटेल्स को भी खंगाला जा रहा है। वहीं आपको बता दें कि Bihar के Munger जिले में कोरोना के एक व्यक्ति के पॉजिटिव पाए जाने के बाद छह और लोगों में कोरोना पॉजिटिव पाया गया था। हालांकि बीते कुछ दिनों से Munger में कई मामले सामने नहीं आया था, मगर नए मामले के साथ ही Munger में एक बार फिर से प्रशासन सख्त हो गई है। किसानों से इस साल दो लाख टन गेहूं खरीदेगी सरकार। किसानों की मदद के लिए साथ ही साथ कमजोर तबके के लोगों को खाना पहुंचाने के इरादे से इस साल सरकार किसानों से दो लाख टन गेहूं की खरीदारी करेगी। खबरों की माने तो सरकार उन्नीस सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल से गेहूं की खरीदारी करने वाली है, जिसके लिए इच्छुक किसान अब निबंधन करा सकते हैं। हालांकि राज्य में इस बार गेहूं की हार्वेस्टिंग का काम थोड़ी देरी से शुरू हुआ है। स्कूल त्योहारों की छुट्टियों को अब करेगी कम, वहीं गर्मियों की छुट्टी भी अब डी एम के आदेश पर ही होगी। केंद्र सरकार द्वारा लॉकडाउन के फैसले का असर साफ तौर पर सभी स्कूलों में होने वाली छुट्टियों पर देखने को मिलेगा। खबरों की माने तो अब सभी स्कूल त्योहारों में मिलने वाली छुट्टियों में कमी करेगी, क्योंकि बंद की वजह से यकीनन सभी स्कूल के सिलेबस अब पिछड़ जाएंगे, जिसको पूरा करने के लिए ही समर वेकेशन के साथ साथ त्योहारों में मिलने वाली छुट्टियों को कम किया जाएगा, जिसका फैसला पूरी तरीके से जिलाधिकारी कुमार रवि के हाथ में होगा। Patna के थानेदार को फंसाने वाले की गई नौकरी। Patna के चकनपुर थाने में फंसाने की कोशिश करने वाले ट्रैफिक सिपाही को अब काम से बाहर निकाल दिया गया है। दरअसल कुछ दिनों पहले ही बंद के दौरान ट्रैफिक पुलिस के सिपाही ने जक्कनपुर के उस पुलिसकर्मी और उनकी टीम पर बल का प्रयोग करने की बात कही थी, जिसके बाद पुलिस की छवि खराब करने की कोशिश करने वाले ट्रैफिक सिपाही के जवान अजय कुमार को काम से निकाल दिया गया है। खबरों की माने तो अजय कुमार को ट्रैफिक एस पी अमरकेश डी ने काम से निकाला है। Patna AIIMS में शुरू हुआ कोरोना टेस्ट। सभी Patna वासियों के लिए एक राहत भरी खबर सामने आई है, जिसके तहत Patna के AIIMS में कोरोना टेस्ट की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है, जिसके बाद Bihar में कुल मिलाकर छह जगहों पर कोरोना की जांच की जा रही है, जिसमें AIIMS, P M C H, I G I M S, R M R I, D M C H और S K M C H का नाम शामिल है, जिसकी जानकारी Bihar सरकार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने खुद दी है। nalanda के युवक के तीन रिश्तेदार निकले कोरोना पॉजिटिव।
बीते दिन Bihar में कोरोना के छह नए मामले सामने आए हैं, जिसके बाद बीते दिन तक Bihar का आंकड़ा बहत्तर पहुंच चुका है।
वहीं चार नए मामले में तीन मामले Bihar Sharif के हैं, जहां दुबई से लौटे कोरोना से पॉजिटिव परिवार के तीन सदस्यों का रिपोर्ट भी पॉजिटिव पाया गया है। एक साथ तीन तीन नए मामले सामने आने के बाद स्थानीय लोगों में जहां कोरोना को लेकर अफरा तफरी का माहौल उत्पन्न हो गया है, वहीं दूसरी तरफ पूरे मोहल्ले को बंद कर दिया गया है। इतना ही नहीं, प्रशासन ने वहां पर भारी संख्या में पुलिस बल तैनात कर दिए हैं। सोशल मीडिया पर कोरोना की परिस्थिति में Kanhaiya Kumar के नाम पर शुरू हुई राजनीति। सोशल मीडिया पर कोरोना के नाम पर राजनीति देखने को मिली जाती है। एक बार फिर से सोशल मीडिया पर Kanhaiya Kumar के नाम पर जोर शोर से चर्चा शुरू हो गई है, जिसके तहत लॉकडाउन के दौरान Kanhaiya Kumar पूरी तरीके से राजनीति से बाहर चल रहे हैं, जिसके बाद उनके गैर मौजूदगी पर सवाल उठने लगे हैं। कई यूजर्स ने उन्हें टारगेट करते हुए कहा है कि ग्यारह अप्रैल का Kanhaiya Kumar पूरी तरीके से गायब दिखे हैं। वहीं तेरह अप्रैल को वह अपने एजेंडे के साथ ही लौटे। जालियांवाला बाग और बैसाखी को लेकर ट्वीट किया, एक बार भी उन्होंने कोरोना का नाम जिक्र नहीं किया।
Patna में ड्रोन से रखी जाएगी नजर। Patna में bandh के नियमों का पालन नहीं करने वालों की खैर नहीं है, क्योंकि सरकार ने Patna में ड्रोन से नजर रखने का आदेश जारी किया है। इतना ही नहीं, Patna में मेन रोड से लेकर गली मोहल्ले तक प्रशासन की तैनाती की गई है। वहीं खबरों की माने तो शहर की विधि व्यवस्था और एहतियात के लिए ड्रोन के फुटेज महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले हैं। नेता प्रतिपक्ष Tejashwi yadav ने सभी मजदूरों के नाम पर जारी किया एक वीडियो। नेता प्रतिपक्ष Tejashwi yadav ने हाल ही में अपना एक वीडियो जारी किया है, जिसमें वह काफी ज्यादा दुखी नजर आ रहे हैं, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि मजदूर और कमजोर तबके के लोगों को सूरत और मुंबई में अपने घर लौटने के लिए सड़क पर उतरना सरकार की असंवेदनशीलता को दर्शाता है। जब सरकार विदेशों में रह रहे लोगों को वापस भेजने का काम कर सकती है, तो सरकार गरीब मजदूर बंधुओं को उनके घर पर सकुशल पहुंचाने की व्यवस्था क्यों नहीं कर पा रही है। इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी कहा है कि जैसे विदेशों से जो लोग आए हैं उनकी स्क्रीनिंग कर उन्हें अपने घर तक पहुंचाया गया है, वैसे ही देश के सभी गरीब प्रवासी लोगों की स्क्रीनिंग कर उन्हें भी अपने घर भेजा जाए। इसके साथ ही उन्होंने यह भी सवाल पूछा है कि दिल्ली से बाहर इसके साथ ही उन्होंने यह भी सवाल पूछा है कि दिल्ली से Bihar लौटने वालों में कितने लोगों में कोरोना पॉजिटिव था, जो सरकार इन मजदूरों को बुलाने में इतना हिचकिचा रही है। लॉकडाउन के दौरान बीस अप्रैल के बाद ग्रामीण इलाकों में इन कामों को मिलेगी छूट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा बीस अप्रैल के बाद को कुछ शहरों को छूट देने के ऐलान के बाद ग्रामीण इलाकों में कई कामों में रियायत दी जाएगी, जिसको ध्यान में रखते हुए उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने गाइडलाइन का जिक्र करते हुए यह कहा है कि बीस अप्रैल के बाद से ग्रामीण इलाकों में भवन और सड़क निर्माण के छूट के साथ बढ़ई, नल मिस्त्री, कार मैकेनिक, बिजली मिस्त्री जैसी सेवाओं को भी बहाल करने का निर्णय लिया गया है, जिसके बाद गरीबों को थोड़ी राहत मिल सकती है। कोरोना पॉजिटिव के आठ मरीज हुए ठीक। इस वक्त Bihar से एक राहत भरी खबर सामने आई है, जिसके तहत Bihar में कोरोना पॉजिटिव आठ मरीजों के ठीक होने की बात कही गई है, जिसका खुलासा हाल ही में सभी मरीजों के दो टेस्ट करने के बाद किया गया है। वहीं इस बात की जानकारी स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने दी है। स्वास्थ्य मंत्री ने बताया है कि कोरोना को लेकर Bihar में बड़ी राहत वाली खबर सामने आई है। कोरोना की इस परीक्षा में प्रदेश में लगातार मरीजों के स्वस्थ होने का सिलसिला जारी है। वहीं आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, स्वस्थ हुए सभी मरीज एन एम सी एच में भर्ती थे, जहां Bihar में कुल मिलाकर सैंतीस मरीज अब ठीक हो चुके हैं। लॉकडाउन के दौरान एक और नियोजित शिक्षक ने दुनिया को कहा अलविदा। जहां एक तरफ कोरोना ने सभी आम नागरिकों की परेशानी बढ़ा रखी है, वहीं दूसरी तरफ नियोजित शिक्षक भी अपनी मांग पर अड़े हुए हैं। वहीं इसी बीच एक बुरी खबर भी सामने आई है, जिसके तहत अपनी मांग को लेकर सड़कों पर उतरे एक शिक्षक ने हाल ही में दुनिया को अलविदा कह दिया है। यह मामला मुजफ्फरपुर जिले का है, जहां डुमरी मुशहरी प्राथमिक विद्यालय में पढ़ाने वाले एक नियोजित शिक्षक ने दुनिया को अलविदा कहने की खबर सामने आई है, जिसके बाद शिक्षक और ज्यादा अपनी मांग को लेकर अड़िग दिखाई दे रहे हैं। कोरोना को लेकर Bihar सरकार के दावों पर Sharad Yadav ने उठाए सवाल। Bihar सरकार का एक तरफ लगातार इस बात का दावा करना कि Bihar में कोरोना अभी नियंत्रित है, वहीं दूसरी तरफ विपक्षी नेता Sharad Yadav ने सरकार के इन दावों पर सवाल उठाया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि सरकार द्वारा किए जा रहे दावे क्या वाकई में सही है? क्या सरकार सचमुच इतने बड़े स्तर पर लोगों की जांच कर रही है? क्या सिर्फ यह सरकार के दावे है? क्योंकि Sharad Yadav पहले से यह कह रहे हैं कि कोरोना की चपेट में मजदूर तबके के लोग नहीं आएंगे, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी काफी ज्यादा स्ट्रांग होती है। वहीं सरकार बार बार लोगों को यह आश्वासन दे रही है कि Bihar में सब कुछ सही और सटीक है।
आंध्र प्रदेश के एक स्कूल में फंसे Bihar के कई छात्रों का वीडियो हुआ जारी। कोरोना के बढ़ते असर में आम नागरिकों की मुश्किलें तो बढ़ाई रखी है, वहीं दूसरी तरफ हाल ही में सोशल मीडिया पर एक वीडियो जारी किया गया है जिसमें कुछ छात्र Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar से मदद की गुहार कर रहे हैं। यह वीडियो आंध्र प्रदेश के एक स्कूल के छात्रों का है जो वहां पर फंसे हुए हैं। वहीं दूसरी तरफ सभी छात्रों के परिजनों ने भी सरकार से गुहार लगाते हुए उन सभी को वापस बुलाने की मांग की है। लालू प्रसाद यादव को याद कर भावुक हुए Tej Pratap Yadav. Lalu yadav के बड़े बेटे Tej Pratap Yadav ने हाल ही में अपने पिता को याद करते हुए एक भावुक वीडियो जारी किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि मेरे पिता हर मुश्किल में मेरे साथ खड़े थे। लॉकडाउन की इस अवधि में सभी लोग अपने माँ बाप के साथ हैं, मगर मैं अभी उन्हें काफ़ी ज़्यादा मिस कर रहा हूँ। पता नहीं मेरे पिता को वहाँ भोजन मिल रहा होगा या नहीं, पता नहीं वो क्या करते होंगे पूरा दिन। बंद की वजह से अभी मैं अपने पिता से मिल भी नहीं रहा। जदयू ने तेजस्वी को बताया निशाचर। जहां एक तरफ कोरोना ने सबकी परेशानी बढ़ा रखी है, वहीं दूसरी तरफ इसके नाम पर राजनीति भी तेज है। नेता प्रतिपक्ष Tejashwi yadav आए दिन सरकार की रणनीति पर सवाल उठाते देखे जाते हैं। वहीं अब जदयू ने Tejashwi yadav पर टिप्पणी की है, जिसके तहत जदयू के मुख्य प्रवक्ता संजय सिंह ने Tejashwi yadav को निशाचर बताया है। इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी कहा है कि आधी रात के वक्त केवल निशाचर ही गतिविधि करते हैं, तभी तो वो ट्विटर पर आधी रात को प्रकट होकर यह समझ लेते हैं कि उन्होंने बिहारवासियों पर एहसान कर दिया है, मगर वास्तविक तौर पर वो ऐसी परिस्थिति से भागे भागे फिर रहे हैं। लॉकडाउन फेज टू के लिए केंद्र सरकार ने जारी की गाइडलाइन। लॉकडाउन फेज टू की शुरुआत बीते दिन से हो चुकी है। वहीं केंद्र सरकार ने इस दौरान कई दिशा निर्देश जारी किए हैं। इसके तहत सरकार ने यह साफ कर दिया है कि नई गाइडलाइन के अंतर्गत आ रहे सभी गतिविधियां केंद्र शासित प्रदेशों द्वारा अनुमति देने के बाद शुरू की गई है। इसके साथ ही सभी स्कूल कॉलेज को तीन मई तक बंद करने का आदेश जारी किया गया है। वहीं ट्रेन और बसों के परिचालन पर भी पूरे तरीके से प्रतिबंध होने की बात आई है। वहीं इस दौरान सरकार ने किसानों को थोड़ी राहत देने की कोशिश की है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने बिना राशन कार्ड वाले परिवारों को भी एक हजार देने का किया ऐलान। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने हाल ही में विपक्षी दलों द्वारा बार बार बिना राशन कार्ड वाले परिवारों के हित में उठाए जा रहे सवालों का समाधान निकाल दिया है, जिसके तहत उन्होंने बिना राशन कार्ड वाले परिवार को जीविका समूह के माध्यम से चयनित कराकर एक हजार रुपए देने का ऐलान जारी किया है। खबरों की माने तो मुख्यमंत्री ने ग्रामीण विकास विभाग को खाते में राशि ट्रांसफर करने का आदेश जारी कर दिया है। रवि शास्त्री ने विश्व कप को लेकर दिया अहम बयान। जहां एक तरफ कोरोना के बढ़ते असर को देखते हुए I P L का कैंसिल होना लगभग तय माना जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ अब सवाल विश्व कप पर भी उठने लगा है, जिसके तहत रवि शास्त्री ने अपनी चुप्पी तोड़ते हुए यह कहा है कि कोरोना के खिलाफ जारी जद्दोजहद किसी भी विश्व कप टूर्नामेंट से कहीं ज्यादा बड़ी और अहम है। इतना ही नहीं, उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट के माध्यम से वीडियो के जरिए यह भी कहा है कि लोगों को खेलों से सीख लेने की जरूरत है। आज कोरोना ने हमें ऐसी स्थिति में डाल दिया है जहां यह हम पर हावी है। कोरोना से निपटना विश्व कप जीतने का प्रयास करने की तरह है, जहां आप अपना सब कुछ झोंक कर इसे जीतने का प्रयास करते हैं। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर्स ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर्स का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है सुदेश कुमार, शंकर के एम, विकास कुमार, राकेश रंजन, राजा राज, गुंजा कुमार, विकास कुमार, ललित कुमार, मिथुन कुमार, पंडित अजीत कुमार, शैलेंद्र प्रधान, दिलीप कुमार, विजय कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए। लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। कोरोना के फैलते प्रवृत्ति को देखते हुए बार बार विपक्षी दलों द्वारा Bihar के बाहर रह गए मजदूरों को Bihar लाने की मांग आपके अनुसार कितनी सही है, कितनी नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।